स्वागत है आपका हमारी यूट्यूब चैनल पर आज की इस वीडियो में जो पेपर 4 जनौरी 2020 को कनिश रायक का हुआ है उसको लेकर आ रहा है तो चलिए बिना देर की ये वीडियो सुरू करते हैं उससे पहले इस वीडियो को जरूर लाइक कर दें इस वीडियो को लाइक करने के साथ चैनल को जरूर सस्क्राइब करें उसके बाद बेल आइकन दबाएं उसमें अल सेलेक्ट करें इसी तरह की बैठरिन वीडियो सबसे पहले पाने के लिए देखिये आज की इस वीडियो में जो paper two है यानि की जो shift one का paper है उसका reasoning cover करेंगे shift one का hindi हमने और रेड़ी cover कर दिया है आपको इस वीडियो के description में या फिर आप channel पर जाकर उस वीडियो को देख सकते हैं तो चलिए शुरू करें लेकिन उससे पहले आपको दिखा दें कि देखें यह है पेपर और आसा है कि आपने भी पेपर डाउनलोड कर लिया होगा अगर अभी तक नहीं किया है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा वहां से जाके डाउनलोड क कर लीजिए तो देखें यहां पे आपको कुछी इस तरह से कट कट के कोईस्टन दिखेंगे और यहां कोईस्टनों को अलग-अलग करने का यह मतलब है कि आपको अच्छा दिख सके क्यूंकि वहां पी क्लियर नहीं दिख रहा था इसलिए यहां पे सारे कोईस्टन लेकिन आपको इस तरह अलग-अलग मिलेंगे तो अगर आपने पहले सिप्ट में वेपर दिया है तो आपका क्वेस्टन तो मिलेगा आपको यही होगा कि इसके नंबर इंधर उदर होगी तो शुरू करते हैं पहला क्वेस्टन ही कि इसमें क्यूब एक मतलब की घन का यह रुप दिया गया है, आपको बताना है कि इन में से कौन नहीं बनाया जा सकता, तो देखे इस तरह के question वे क्या करना होता है, कि इसमें आपने पढ़ा होगा कि इसका तीसरा होता है, यह इसका below होता है, यानि जो 5 नमबर है, इसका below है, 4, और जो यहाँ पे black है, मतलब पूरी तरफ इसका тoshima मैं कि यह यांनि काने का यह मतलब है कि यहomma साथ 5 और 4 नहीं आएंगे एक साथ यह 2 नहीं आसकता या फिर एक साथ यह और यह और यह वर्ग नहीं आशकता तो देखते हैं यहाँ पर कौन आफ़सम्त हएं हो में काला वाला अगर यहां रहता है तो इसके उपर यह है ठीक इसके उपर यह है और इसके इधर मतलब कि राइट साइड में 4 है यानि कि यह जो फीगर है यह पॉसिबल है क्योंकि same to same इसके जैसे दिक रहा है दूसरा को चेक करने है तो दूसरा में सेम वही है यह बीच में है तो यह भी बीच में है उपर चार कर दिया है उपर यह चार नंबर है यहाँ पर आप देखेंगे तो यह चार नंबर है ठीक है यानि कि जो यह आपको में फिकर दिया गया इसको 90 डिगरी इधर रोटेट किया गया है 90 डिगरी आप रोटेट कर दे तो यहां पर तो ठीक है लेकिन जो यह है यह इसके इधर आ जाएगा इसका नया जगह यहां पर होगा जो कि इसमें गलत है इसका नया जगह इधर सो कर रहा है ठीक यानि कि यह नहीं बन सकता और यही हमारा उत्तर होगा फिर भी चेक कर लेते हैं अगले आपसनों को तो अग क्या किया गया है कि इसको यहां पर रोटेट किया गया है 90 डिगरी इधर का क्योंकि यह बीच में है यह उपर होना चाहिए जो कि इसमें साइड में दिया गया है ठीक है जब साइड में दिया गया है तो जाहिर सी बात है कि यह जो 5 है यह उपर आ जाएगा तो इसमें 5 उपर पर अगर हम ज्यादा टाइम लेंगे तो वीडियो बढ़ी हो जाएगी अगला है कि मिलन को आई मिलन के रुप में लिखना था तो यह तो कोईशन बेहाद असान था और सभी लोगों ने इसको सही किया होगा देखिये क्या किया गया डबल एल ओ आई एन लिखना था और यहाँ पर देखेंगे कि इसको यहाँ कर दिया तो आपको दे दिया था कि हिल्टन को आप लिख के बताईए हिल्टन को तो जाहिए इस बात है कि हम यह से लिखेंगे आई लिखेंगे उसके बाद लाश्ट वाले को आप देखेंगे कि लाश्ट में लिख दिया है तो आप लाश्ट वाले को लाश्ट में लिख देंगे अब बस मिला लिजिए कि कहा आई एस से सुरू है और यहन पर खतम है तो आई यह से शुरू है और यहन पर खतम है कि वो लेखी है यानि कि आपसन नमर पहला सही होगा उसी तरह जो अगला कोश्चन है उसको भी देख लेते हैं तो अगले कोश्चन में कहा है कि क्लॉक को C-L-O-C-K को K-C-O-L-C लिखा है तो देखिये लाश्ट को फर्स्ट फिर से इसको यहाँ बीच को बीच इसको यहाँ और फर्स्ट को लाश्ट यह सिम्पल करिया है तो अगर आपको रमेश करना है तो आप क्या करेंगे यह सुल तो कह रहा है कि उसी कूट वासा में लिखा जाए तो नए सब्द के पहले और अंतिम अच्छर क्या होंगे तो जो इसका पहला होगा यह होगा और अंतिम होगा आर यानि कि आपसर नंबर भी सही होगा तो आसा है कि समझ में आया होगा अगला है और बेहत कोईशन असान है यह भी इंडस इंडस होका रहा है कि 0, 3, 8, 6, 5 और टेनिस को 2, 4, 3, 3, 0, 5 तो देखें किसी भी कुईशन में जब दो चीजे इस तरह दी गई हो तो जाहिल सी बात है कि एक्जामन यह बताना चाहता है कि उसके जो सामने लिखा गया है वही होगा शें क्योंकि आप चेक भी कर सकते हैं यहन क इस में भी 3 है यहन का इसमें भी 3 है, यहाँ पर भी 3 है Iska 5 है यहनी कि एक तरह से आपको «Code» दे दिया गया है ठीक है तो देख लेते हैं यहाँ पर अब देखें पूछा गया था स्टुटेंट का तो स्टुटेंट में इस struggling है तो이क्रास के पांच होगा अब देखें किस पूरा मिलाने की जरूरत ही नहीं है तो देखते हैं एकला question जो कि यहाँ पर आप और सट नमर पर देख पाएंगे इसमें यह है कि 10 को लिखा गया है ती एच देन को R L B S तो यहाँ पर question को उल्टा पूछा गया है कि आप बताईए कि A E P J किसको लिखा गया है यानि कि आप देखेंगे कि इसका होता है 20 R का क्या होता है तो R का होता है 18 ठीक यानि कि यहाँ से जो यह उपर गया है कितना हुआ है 2 प्लस हुआ है L का चेक करिए कि L का कितना होता है तो L का होता है 12 H का कितना होता है 8 यानि कि क्या हुआ है 4 माइनस हुआ है तो क्यों इतना ही चेक करिए हो सकता है कि इतना ही में आपका उत्तर आ जाए यानि कि आपको यहाँ ऊपर वाला बताना था ठीक पहले में 2 प्लस हुआ है तो आप जाएगा एक मतलब अब देखे 2 आ चुका है तो मिलाई ए अगर C A से कही अपसन होगे तो फिर शेमें आगे बढ़ना होगा लेकिन यहां पर देखें कि Cheval A कहीं आपसन है यानि कि ये सही हो जाएगा और आपको इतना ही देख के आगे बढ़ जाना होगा अगला question और इसमें आपको बताया गया है कि इन में से किस अच्छरों को मिला करके ये बनाया जा सकता है तो ये तो बहुत असान है वैसे आप देखेंगे तो ये जो collaboration लिखा गया है यही same to same है और अगर आप इस वीडियो को रोक के देखना चाहिए तो आपको सारे word इसमें मिल जाएंगे बाकी को जो आप चेक करेंगे तो अगर आप इसको चेक करेंगे तो इसमें E नहीं है अगर आप इसको चेक करेंगे तो इसमें M नहीं है इसको चेक करेंगे तो इसमें V M होना चाहिए यानि कि इस question के लिए जो आपका सही उत्तर पूछा गया है कि मतलब कि किसको बनाया जा सके अगला है कि परस्नल्टी में इसमें से आपको एक वर्ड बताना है तो इसमें कह रहा है कि सब्द के तीसरे यानि कि आर चौथे यानि कि यस हो जाएगा यस पांचवे यानि कि ओ और सातवे यानि कि ए और दसवे आठवा नौवा दसवा टी इनको मिला करके एक सार्थक सब्द बनाईए अगर कोई बनता है तो तो अगर आप देखेंगे तो इनको इस तरह कोईशन में होता क्या है कि अगर आप तुरंत आपके दिमाग में आ गया तब तो आप असानी से हल कर पाएंगे तो इससे एक सब्द बन सकता है रो ए यस टी रोष्ट मतलब होता है भुनना तो यहाँ पे पूछ रहा है कि उस सब्द का अंती मच्छर क्या है तो अंती मच्छर है टी यानि कि आप से नमबर सी स देखिए चार जुड़ा है यहां से देखिए चार जुड़ा है जाहिर से बात है कि यहां पर भी चार जुड़ेगा यानि कि 6 चार कितना होगा 10 होगा इसको देखते हैं यहां पर 29 है 23 है 18 है 14 है और यहां पर बताना है आपको यहां पर देखिए कितना माइनस हुआ है 6 मा तो इसमें से इसके आगे क्या आएगा तो आप देख सकते हैं कि जो ABCD में क्रम होता है सेम टू सेम वह एकरम है तो इसके लिए सही उतर होगा K11 और M13 ठीक है यहाँ पर दो दो बढ़ता गया है तो इसमें भी हमने दो बढ़ा दिया है और K11 और M13 होगा यहीं कि आप से नमबर पहला सही होगा अब देखे अगला कोईशन है कथन और निसकर्स से इसमें निसकर्स बताना है और इस तरह के क्वेशनों में करना क्या होता है कि आपको कथन को सही मानना होता है हमेशा तो इस कथन में यह कहा गया है कि किसी विसेश चेतर में वहां के जो निवासी हैं बिरोध कर रहे हैं किसी चेतर के लिए एक रिपोर्ट लगाया गया है उसका और लोग का रहे हैं कि यह जो रिपोर्ट है यह पुर्वा ग्रवा पे अधारित है मतलब कि यह कहानी के तरव हम आपको समझा दें माल लिजे इस छेतर में दंगा हुआ है यहाँ पे कोई आयोग आता है अपना जांच करने जांच करने के बाद वो अपना रिपोर्ट सब्मिट कर दिया है सरकार को लेकिन यहाँ के लोग अब सड़कों पे आ गए है और इनका यह कहना है कि यह जो आयोग आया था मतलब इसमें जो हेड थे उन्होंने यहाँ पे अच्छे से जांच ही नहीं की और यह आप इसमें बैट करके अपने मन से सोच करके पुर्वा गरह से अपना रिपोर्ट बना के भेज दिये है तो अब आपको बतायना है कि सरकार को क्या करना चाहिए तो पहला आपसन है कि उचित जांच के लिए कोई दूसरा जांच आयोग बनाना चाहिए यह आपसन है तो यह बिल्कुल सही है क्योंकि उस वहां के लोग संतूश नहीं है उनका यह मानना है कि यह जो आयोग है मतलब जो आयत है मेन इन्होंने पुर्वा गरह पे अधारित अपना नेड़े दिया है तो हो सकता है कि उन्होंने गलती की हो तो इसलिए अब आपको एक नया आयोग बना देना चाहिए ताकि जो किलियर बात है हो सब के सामने आ सके अगला है कि आयोग के सदस्यों को कड़ी से कड़ी सजा मिलनी चाहिए मतलब पहले आयोग में जो जो सदस्य थे उनको कह रहा है कड़ी से कड़ी सजा मिलने चाहिए तो ये बिल्कुल गलत है क्योंकि निसकर्स निकालते समय आपको निगेटिव कतनों पे ध्यान नहीं देना होता है कड़ी से कड़ी सजा तो तब देंगे आप जब पता चल जाएगा कि हाँ इसमें कोई गलती है अभी तो पता नहीं चला है अभी तो केवल लोग मांग कर रहे हैं और हो सकता है कि लोग की बात सही हो इसलिए हम एक दूसरा आयोग ला रहे है यानि कि दूसरा गलत हो जाएगा अब कहा रहा है कि अगले अस्थापित आयोग में केवल उस छेतर के निवासियों को सामिल किया जाना चाहिए तो यहाँ पर देखिए केवल उस छेतर के निवासियों को सामिल करने का कोई मतलब नहीं है जब केवल उसी चेतर के निवासी रहेंगे तब वो कहां से अच्छा जाँच होगा वो तो अपने फेवर में बात करेंगे यानि कि इसमें केवल एक वाला जो सही है और अगर आपसन में आप गवर करेंगे तो आपसन कोई भी ऐसा नहीं है जिसमें से केवल एक को बताया गया है यानि कि इसका आपसन में बड़ी सही होगा अगला देखते हैं इसमें नेवला, उद्बिलाव, साही, चुवा, गीनी पीक इसमें से आपको बताना है कि इन में से क्या अलग है उद्बिलाव, गीनी पीक, नेवला और चुवा तो उद्विलाव और गीनी पीक और चुवा ये तीनों सेम होते हैं सेम जैसे दिखते भी हैं डिफरेंस के ओल इतना है कि उद्विलाव थोड़ा बड़ा दिखेगा उससे छोटा गीनी पीक दिखेगा और सबसे छोटा चुवा दिखेगा लेकिन जो नेवला है ये अलग प्रजादी का है इसका काम भी खोन करा बावला है तो ये अलग हो सका जाएगा यानि कि इसके लिए आपका सही उतर होगा नेवला अगला है कि इसमें से आपको अलग करना है कोटस, लेंपीरा, डालर, और टका तो आप देखेंगे तो ये लेंपीरा, डालर, और टका किसी ने किसी देश की करन्सी है लेकिन जो कोटस है ये किसी देश की करन्सी नहीं है यानि कि इसके लिए सही उतर होगा कोटस क्योंकि आपको जो इसमें से भिन है उसी को चाटना है आगे देखेंगे तो यहाँ पर है कि ब्रमांड पृत्वी उपग्रहतारा इसमें से भिन्द कौन है तो पृत्वी उपग्रहतारा यह जो तीनों है यह ब्रमांड में ही है यानि कि ब्रमांड की अंदर की बात की गई है इन तीनों में और ब्रमांड अलग है यानि कि आपका सही उत्तर क्या हो जाएगा ब्रमांट हो जाएगा ये बेहाद असान question थे अगला है ये वाला question रिपीट हो गया है तो आगे बढ़ते हैं अगला है कि मोतिया बिंद कोशिका प्रदा, ग्लुकोमा और हाइपर मेट्रोपिया, ट्रेकोमा तो इसमें आपको बताना है कि कौन सबसे अलग है तो यहाँ पे आप देखेंगे तो हाइपर मेट्रोपिया, ट्रेकोमा मोतिया बिंद, सभी सर यानि कि आँखों से related है बाकि जो कोशिका प्रदा है ये उससे related नहीं है यानि कि ये पूरी बाड़ी में है तो इसके लिए सही उत्तर यही होगा बाकि तीनों आखों से related थे अगले में आपको बताना है कान, टांग, हिर्दे, ब्लिक और हाथ इनने से कौन अलग है तो आप देखेंगे तो टांग, कान और हाथ ये आपको दिखते हैं, ये सरीर के बाहर है बाकि जो हिर्दे है, इस सरीर के अंदर है जो कि आपको नहीं दिखता है तो इसके लिए सही उत्तर होगा हिर्दे देखें, अगर quality संबंदी कोई issue है तो यहाँ पे three dots दिख रहा होगा दाएं तरफ उपर उसको दबाईए quality select करिए, high quality select करिए आपको clear दिखने लगेगा अब देखते हैं इस question को यहाँ पे कह रहा है कि ऐसा कौन है जो fold करके नहीं बनाया जा सकता तो देखें इस तरह में क्या करना होता है आपको पहले opposite लिख लेना होता है यानि यह जो पांच है इस तरह इसका opposite है circle में गोला opposite है जो कि colorful नहीं है अब आपको मिलाना है तो अगर आप पहला आप संदर सुरू करें तो देखें इसको ले लिया है पहले ठीक है गोला अभी कर रहे थे तो यानि कि यह जो है यह नहीं बनेगा और question में यहीं बताना था कि कौन नहीं बनेगा यानि कि इसके लिए आप से नमबर यहीं सही होगा बढ़ते हैं आगे यहाँ पे देखिए यह figure दिया गया था टाउन हाल पता नहीं क्या लेकिन यहाँ पे जो figure आया है आयूक के paper में यह यहाँ पे clear नहीं दिख रहा है तो आप इसे खुदल कर सकते हैं यहाँ पे कुछ भी ऐसा नहीं दिख रहा है ताकि इस पे आगे बढ़ा जा सके अगला question है कि उस बिकल्प का chain करिए जो पहले पत से ठीक उसी प्रकार से मंदित है जिस प्रकार से चोथा पत दूसरे पत से यानि कि बताएं देखिए ब्रित बन जा रहा है गोला तो यह ब्रित है 2D गोला है 3D तो यहाँ पे कौन ऐसा चीज है जो कि 3D करने पे घन बन जाएगा यह होता है वर्ग मतलब ब्रित रहता है तो यह गोला बन जाता है ठीक है तो अगर यह वर्ग रहेगा तो यह जाके जब इसका 3D आप करेंगे तो यह घन बन जाएगा तो इसके लिए आपका सह उतर होगा इसक्वायद अगला कोशन है इसमें कहा रहा है कि A को 2 बनाना है B को 4 बनाना है C को 6 बनाना है यानि कि आप देखें कि जो भी नमबर दे रहा है उसमें 2 का मल्टिप्लाई कर दे रहा है मतलब कि A का क्या होता है A का 1 होता है लेकिन यह कहा रहा है कि 2 रखिये B का 2 होता है लेकिन ये का रहा है कि 4 रखिये C का 3 होता है लेकिन ये का रहा है कि 6 रखिये यानि कि जो भी उसका real number होगा उसमें 2 का multiply किया जा रहा है अब कह रहा है कि 12, 10, 10, 8 इसका क्या होगा तो आप देख रहे हैं कि जब सब में multiply हो रहा था तो आपको सब में पहले दो से भाग दे देना है यानि कि 6, 5, 5 और 4 ये इसका real होगा 6 किसका होता है? F का 5 किसका होता है? E का E का और D का यानि कि आपसर नमबर आपका पहला सही है अगला है कि इसमें एक word दिया गया है आपको बताना है कि ऐसा करिए कि इसका एक अर्थ पूर्ण सब्द बन जाए R U S G A तो आपको देखना होगा कि क्या बन सकता है अगर आप इस तरह नहीं कर पा रहे हैं तो एक तो इसका और रास्ता है कि आप बिकल्पों को ले कर के देखिए जैसे कि कर है 7, 9 तो 7 मतलब कि यहां पर एक है 3, 5, 7, 9 तो आप बिकल्पों से भी लेकर हल कर सकते हैं अगर आपके दिमाग में इसको देखकर तुरंट कोई वर्ड नहीं आता है तो लेकिन इसको देखने पर एक वर्ड आता है और यह है सुगर सुगर तो सुगर यह एक अर्थपूर्ण मीनिंग बन जा रही है इसकी यहीं कि यहीं इसका सही उत्तर होगा और यहस को हम कहते हैं 5 यू को हम कहते हैं 3 यहीं कि अब चेक कर लिजिए कि कौन सा ऐसा आपसन है जो कि 5, 3 से सुरुवात की गई है तो ऐसा कि वल एक ही आपसन है और यह होगो आपसन नमबर बी यैन्ई कि इसके लिए आपसन नमबर भी सही होगा इसमें कहा गया है कि पूरा A से Зट तक दिया गया है और कहा गया है कि आप अपने दाएं से छट्वाँ और छोद्वाँ का चैन करिए और अपने बाएं से पांचवा और बीसवा का चैन करिए और एक सार्थक सब्द बनाईए और बताईए कि इन में से क्या कोई सब्द बन सकता है या फिर एक सब्द बनेंगे या फिर अगर कोई सब्द बनेगा तो उसका पहला अच्छर क्या मिलेगा तो पहले तो राइट से छटवाँ चेक करते हैं तो एक, दो, तीन, चार, पांच, छे यू हो गया उसके बाद से चोधावाँ तो एक, दो, तीन, चार, पांच, छे साथ, आठ, नौ, दस, 11, 12, 13, 14 यानि कि यम ठीक है? यू और यम मिल चुका है अब बाएं से पांचवाँ तो यानि कि E मिल जाएगा और बीसवाँ, बीसवाँ टीका होता है, तो T मिल जाएगा मतलब इन ही चार लेटर को ले करके आपको वर्ड बनाना है देखना है कि कौन सा वर्ड बन सकता है तो इससे बन जाएगा Mute Mute होता है तो Mute बन रहा है, तो अब कर रहा है कि इसमें जो वर्ड बन रहा है इसका पहला अच्छर E होगा तो ये गलत है, पहला अच्छर E होगा तो सही है कि पहला अच्छर E होगा यानि कि आपका आपसा नमबर D सही होगा अगला है, यहाँ पर Caterization लिखा है और आपको उसी तरह बताना है कि बताईए कि अगर इसमें से कोई एक सब्द बनता है या फिर अधिक सब्द बनते हैं तो बताईए उसको हाल करके तो पहले आपको देखना पड़ेगा Caterization में कह रहा है कि 4 थे 7 वे 4 था 7 वा 11 वा और 13 वा इन अच्छों का चैन करना है 1, 2, 3, 4 यानि कि E 5, 6, 7 यानि कि R 8, 9 10, 11 यानि कि T 12, 13 यानि कि देखे यह हो गया E, R, T, O मिल रहा है तो कह रहा है कि इसको ले करके एक सब्द बनाईए यादि एक सब्द बनता है तो आपको बताना होगा कि उसका अगर एक सब्द बनता है तो उसका तीसरा क्या है ठीक और कह रहा है कि एक से अधिक सब्द बनता है तो यम चुनिए और कोई नहीं बनेगा तो X उतर लगाईए तो इससे एक सब्द बन सकता है TOR तूर मतलब होता है फाड़ना चीरना तो कहा रहा है कि कोई अगर सब्द बनता है तो यहाँ पे आप देखेंगे तो यह क्रिया है जो टूर है यह क्रिया है तो आप इसे एक सब्द मतलब नहीं मान सकते यानि कि यहाँ पे आपका सही उत्तर होगा यहां पर आपको बताना है कि यह कोई नहीं बनता है तो आपको X ट्रिक करना है यानि कि आपका X हो जाएगा अगला देखते हैं एक सिरीज है 240 यहां पर खाली है 120, 40, 10 और 2 यहां पर आप देखेंगे 5 से मल्टिप्लाई हुआ है यहां पर 4 से मल्टिप्लाई हुआ है यहां पर 3 से मल्टिप्लाई हुआ है तो आप देख रहे हैं कि इधर जा रहा है तो यह मतलब एक एक कम होता जा रहा है तो जाहिसी बात है कि यहां पर मतलब कि 3, 4, 5 तो यहां पर 2 होगा यानि कि यहां पर भी 240 रहा होगा और यहां से इसमें एक होगा यानि कि सब कुछ सही हो जा रहा है अगर यहां पर हम 240 बढ़ देते हैं तो इसके लिए से उतर होगा 240 इसमें कहा गया है कि एक स्रिंकला दी गई है और आपको बताना है कि कौन है जो यहाँ पे आके रखा जा सकता है जैसे कि D, E, B I, G, J, N, O, L यहाँ पे आपको फिल करना है और लास्ट में X भी Y ठीक है अब देखिए इसका 4 होता है इसका 5 होता है इसका 2 होता है इसका 9 होता है इसका 10 होता है और उसी के साथ हम G का देखने तो यह 7 होता है Ye N का देखने तो 14 होता है इसका 15 होता है और इसका 12 होता है ठीक है आप एक सी समझें यहाँ पे 4 से 9 हो गया है यहाँ से यहाँ तक जाने में है अगर इसको हम मिटा दे थोड़ा तो आप देखिए जोड़ेंगे कि हर जगा 5 बढ़ रहा है, 5 इसमें भी बढ़ा है, यह 5 था तो यह 10 हो गया, यहाँ पर भी 5 बढ़ा है, यहाँ पर भी 5 बढ़ा है, फिर यह जो 9 है इसमें वाले में तीसरे में आके 14 कर दिया है, मतलब हर जगा 5 बढ़ रहा है, यानि कि जो यहाँ पे खाली जगा है उसमें भी 5 बढ़ा होगा यानि कि 14 में अगर 5 जोडेंगे 19 हो जाएगा 15 में 5 जोडेंगे तो 20 हो जाएगा और 12 में 5 जोडेंगे तो 17 हो जाएगा ठीक है अब आपको देखना होगा कि 19 होता किसका है ठीक है तो 19 किसका होता है कि आप बता पाएंगे तो यह होता है S का ठीक और 20 होता है T का बस आप मिला लिजिए कि S T से कोई आपसन है तो यहाँ पे आपको 2 आपसन मिल रहे हैं यानि कि आपको फिर भी चेक करना पड़ेगा अब यहाँ पे आगया 17 17 किसका होता है 17 होता है Q का यानि कि आपका आपसन नमबर सी सही होगा S T Q तो अगला कोशन है कि समसमाई कि करेंट अफ्यर की कुसल तयारी के लिए रोजाना अकबार से नोट्स बनाने चाहिए मतलब करेंट अफ्यर की तयारी आपको अच्छे से करना है तो रोजाना आकबार से नोट्स बनाना चाहिए ये किसी का कतन है और कतन को हमेशा सही माना जाता है अब आपको बताना है कि जो भी ब्यक्ति या कर रहा है वो क्या सूच के कर रहा है तो पहला option है कि समाचार पत्रों के बिना समसमाय की भिसे के तयारी कुसलता के साथ नहीं की जा सकती तो ये बिल्कुल सही है क्योंकि उस टीचर को या उस ब्यक्ति को पता है कि बिना आपको समसमाय की भिसे के या समाचार पत्रों के आपकी तयारी कुसलता से नहीं की जा सकती तब ही तो आपको कहा रहा है कि आपको मतलब कि नोट्स बनाना चाहिए यूज पेपर से अगर उसको पता होता कि हो सकती है तो वो क्यों कहता यानि कि आपसन नमबर A सही है अगला है कि रोजाना करेंट अफेर्स के नोट्स बनाने से अच्छी तरत तयारी में मदद मिलती है तो ये इस कथन से संबंदित नहीं है यानि कि ये इसका गलत भी हो सकता है यानि कि आपका आपसन नमबर A सही होगा केवल धाड़ा A कथन नेत है देखे आपको केवल इतना ही में सोचना होता है आपको इससे अलग जाके नहीं सोचना होता है यानि कि इसका आपसन नमबर A सही होगा अगला है कि एक विद्यालय जो कि मुप्त नास्ता प्रदान करता है ताकि छात्रों को प्रति दिन कम से कम एक बार उचित रूप से पोसक प्राप्त हो जाए उसने जनौरी से इस सुब्दा को बंद कर दिया क्योंकि जो चरिटिवल सोसाइटी थी जो इसका प्रबंद करती थी जो इसके लिए पैसा देती थी उसको जो दाम में पैसा आ रहा है उसमें कमी आ गई है अब आपको निसकर्स बताना है अब यहाँ पे दिया गया है कि निड़े ले और दी गई मानेताओं में से कौन सा नुछित निहीत है अब छात्रों को जनौरी में कोई भोजन कोई पोसक पदार्त नहीं मिल सकता तो यह बिलकुल गलत है गलत इसलिए क्योंकि यहाँ पे कह रहा है कि उचित रूप से नास्ता नास्ता की बात की गई है तो ऐसा नहीं है कि उनको जो घर पे भोजन मिलता है उसमें कोई पोसकता तो नहीं मिल रहा है यहाँ पे कोई सब्स दिख रहा है यानि कि यह गलत होगा भविस में Charitable Society के लिए दान में और कमी आ सकती है तो यह तो भविस की बात है इसका पता नहीं अगला है कि Charitable Society द्वारा प्राप्त दान का उप्योग समाजिक कल्याण के लिए किया जाता है तो यहाँ पे आप इसको चेकर लिए परिवारों के पास या तो अपने भच्चों को पोसक परदान करने के छमता नहीं है या वही इस बात से अनिभिग हैं कि पोसर्क पोसक भोजन क्या है तो यह आप देखेंगे कि संटेंस से बहुत बाहर जाकर के सोचा गया है यानि कि इसका आपसन नमबर सी सही होगा तभी तो क्योंकि एक सोसाइटी है जो कि मुप्त में भोजन प्रदान कर रही है नास्ता प्रदान कर रही है इसका मतलब क्या है कि वो समाजिक कल्यान के लिए काम कर रही है यानि कि इसका आपसन नमबर सी सही होगा अगला है कि प्राराव में सिच्छा और सिच्छा के महतों को मनेता दी गई है किसी ब्यक्ति के जीवन में सिच्छा का बहुत ज़्यादा महतो है क्योंकि धैन ग्यान और कौसल को बढ़ाता है किसी भी अन्य लच्च की तुलना में सिच्छा को अधिक महतों दिया जाना चाहिए क्योंकि यही वे मुख्धत्व है जिससे जीवन को आकार मिलता है सिच्छा के बहुत फायदे हैं सिच्छा एक बहुत अच्छा साधन है जो सभी को उसके जीवन में लाबवानित करता है तो इसमें आपको बताना है कि इनमें से कौन सा विकल्ब सिच्छा के लाबो से सही नहीं है अगला है कि सिच्छा बेक्ति को समाज में ससक्त बनाने में सच्छम है प्रतेक बेक्ति को सिच्छा काधिकार है या समाज के सभी लोगों में समानता का बावना लाता है या लोगों को मानसिक समाजिक और बहुतिक रुप से ससक्त बनाता है ठीक है अब आपको इसको पढ़के ही इसका उत्तर देना है तो इसमें देखिए आपको कहीं पर भी सिच्छा के अधिकार के बारे में बात नहीं की गई है कहीं पर ऐसा नहीं कहा गया है कि सिच्छा उनका अधिकार है यानि कि यह आपसे नमबर भी गलत होगा और इस question के हिसाब से यह सही होगा अगला question है कि एक समाजिक कारे के लिए सो चात्रों की कच्छा में से 50 चात्रों जो पेंड लगाना चाहते हैं 50 पेंड और जो इसमें से 70 है वो सचता अभियान में 70 सचता तीक है कह रहा है कि 10 चात्रों में से कुछ भी पसंद नहीं करते हैं बताईए कि दोनों समाजीक कारे को कितने चात्रोंने पसंद किया मतलब कामन इतने कितने लोग है जो पेंडेंड और 2 kवह पसंद किया अगर यहां पर हम एक ग्राफ बना दें तो इससे आप समझ पाएंगे यह हो गया पेंडма यह हो गया स्वच्छता यहां पे हम आल ओबर सौ कर देते हैं यह पूरा इसको मिला करके सौ है तो इसमें से दस ऐसे लोग हैं जो कोई भी काम इसमें भी नहीं है और इसमें भी नहीं है पचास लोग हैं पेंड लगाते हैं सतर लोग हैं स्वच्छता में करते हैं तो आप सो में से 10 पहले ही निकल चुका है लेकिन यहाँ पे इनको जोड कर कितना हो रहा है 120 अब यहाँ पे आप देखेंगे कि 30 अधिक आगए यानि कि यही 30 अधिक आए हैं यह लोग कामन है जो कि दोनों में काम किये हैं यानि कि इसका सही उत्तर होगा 30 तो आप इसको अगर अच्छे से बनाना चाहें तो यहाँ पे 20 करना होगा यहाँ पे 30 करना होगा और यहाँ पे 40 करना होगा यानि कि आपका उत्तर तो आई चुका है 30 आप इसे मैत के तरीके से भी हल कर सकते हैं आपको पहले ही पता करना होगा कि कितने चात्रों नहीं लगाया तो कुल मिला के 100 में से 10 पहले ही निकल गए तो जो पीन नहीं लगाया उनकी संख्या हो जाएगी 40 जो सोचता में नहीं गए उनकी संख्या हो जाएगी 20 यानि हो गए 60 और 60 और 60 और कुल मिलाके 90 थे तो 90 में से 60 घटा देंगे तब भी आपका उतर आ गया होता अगला है इसमें कर रहा है कि एक व्यक्ति केली स्ट्रेट में खड़ा है यानि कि यहां पे खड़ा है ठीक है यहां पे खड़ा है और उसके बाये तरफ स्वापिंग माल है यह स्वापिंग माल है तो देखिए यह व्यक्ति के जब इधर स्वापिंग माल दिख रहा है लेकि यह इसका राइट है और यहाँ पर आप Swapping Mall देख रहा है तो कह रहा है कि उसके बाइए और Swapping Mall है तो यह इसका दाया हाथ है यह इसका बाया हाथ है तो पूछ रहा है कि इसमें J की स्थिति कहां है तो आप देखेंगे कि J की स्थिति यही है तो J किता रहे इसके राइट साइ में सेयर करें आज की इस वीडियो में इतना ही थैंक यू